अस्सलामु अलेकुम ये अमाउंट लिखी आ रही है ये अमाउंट पे करके ही रिटर्न सब्मिट होगी इसके लिए ब्राउजर में टाइप करें e.fpr.gov.pk और एंटर यहाँ e-payments में जाकर income tax पे क्लिक करें tax year यानि जिस साल की रिटर्न है वो सिलेक्ट करें और फिर यहाँ cnic सिलेक्ट करके वो एंटर करें तो आपका नाम सिस्टम खुद उठा लेगा अब यहाँ tax payment नेजर में admitted income tax सिलेक्ट किया तो तमाम personal detail सिस्टम खुद पिक कर लेगा फिर tax payment section में भी admitted income tax को सिलेक्ट करें जितनी amount return form में आ रही है वो यहाँ लिखी कहीं भी क्लिक करें तो amount in words खुद ही आ जाएगी अपना payment mode सिलेक्ट करें cash असान है तो वो ही सिलेक्ट करते हैं और amount फिर enter की यहाँ अब अपना email address और mobile number एंटर किया और फिर create के बटन पे क्लिक करतें सिस्टम आपको message देगा कि अपनी tax payment details को दुबारा गौर से देख लें अगर change करनी हो तो back का बटन क्लिक करें और अगर ठीक हैं तो confirm का बटन क्लिक करें confirm करते ही आपको system चलान प्रिंट करने का option देगा उसे प्रिंट करें और किसी भी करीबी national bank की ब्रांच में जमा कराएं amount जमा कराने के बाद bank आपको एक computerized payment receipt number देगा जिसके जरीए आप अदा किये हुए tax का record अपने form में एंटर करेंगे उसके लिए यहाँ payment में जाएं यहाँ plus पे क्लिक करके computerized payment receipt number लिखें और search का बटन दबाएं आपका record यहाँ आ जाएगा उसे select करेंगे तो वो add हो जाएगा इसके बाद आप verification पे जाके pin एंटर करें और return submit कर दें अब payment हो चुकी तो return submit हो जाएगी आप भी return file करें और हमारी तरह filer होने का फाइदा भी उठाएं और मुल्क की तरक्ति में हाथ भी बटाएं